एपिसोड 57 की शुरुआत जान और Sanem से होती है, जहां Sanem और जान लिफ्ट में होते हैं और Sanem जान को बहुत बातें सुनाती है जानसू को लेकर, और साथ में ही वो लिफ्ट जैसे ही ग्राउंड फ्लोर पर पहुंचती है तो Sanem तुरंत फोर्थ फ्लोर का बटन दबा देती है। तो जान कहता है, अरे Sanem ये क्या कर रही हो? हाँ? तो Sanem कहती है, अरे कुछ नहीं, मैं तो बस आज का बदला ले रही हूँ, हमारे पास अभी काफ़ी वक्त है, इसीलिए जानसू उफ बाम्बी के बारे में बताइए। तो जान कहता है, Sanem तुम इतनी ऑब्सेस्ड क्यों हो रही हो? हाँ, क्या मैं ऐसा लड़का हूँ जो ये सब करूँगा? तो Sanem कहती है, अरे नहीं, आप तो ऐसे लड़के बिल्कुल भी नहीं है, आप तो शांत लड़के हैं, शांत बने रहिए ताकि लड़कियां आपके पीछे पड़ी रहे। ऐसा कहकर Sanem फिर से लिफ्ट का बटन दबा देती है। तो जान कहता है, Sanem रुको प्लीज़, मुझे कॉन्सर्ट में जाना है। तो Sanem कहती है, ओह कॉन्सर्ट, जाइए, हाँ छोड़ना मत, जाइए वहाँ और फ्लर्ट कीजिए। याद है ना आपने क्या कहा था कि मैंने पहली बार किसी लड़की से अपने दिल की बात की है, वो झूठ था ना? तो जान कहता है, देखो Sanem अब ज़्यादा बात को मत बढ़ाओ। तो Sanem कहती है, ये सच नहीं है ना? तो जान कहता है, हाँ नहीं है, याद है ना वो तुम ही थी जिसने अम्यूज़मेंट पार्क में एमरे से कहा था कि तुम मुझे छोड़ दोगी। तो Sanem कहती है, टॉपिक चेंज मत कीजिए आप। तो इतने में ही लिफ्ट फिर से खुल जाती है, तो जान फिर से बटन दबा देता है। तो जान कहता है, हाँ करूँगा टॉपिक चेंज, तुमने मेरे पीठ पीछे साजिश रची थी। तो Sanem कहती है, यह सब मैंने नहीं किया था, आपके भाई ने किया था और आपने मुझे कभी एक्सप्लेन करने का मौका तक नहीं दिया। तो जान कहता है, हाँ मैं तुम्हारी आंखों में नहीं देख सकता था Sanem, क्योंकि जब भी मैं तुम्हारी आंखों में देखता था तब मैं अपना आपा खो बैठता था। फिर इतने में ही लिफ्ट अटक जाती है, तो Sanem ज़ोर से डर जाती है और चिल्लाने लगती है। तो जान उसे चुप बैठाता है। फिर सीन अयान पर शिफ्ट होता है। उसे जेजे के घर पर जाना होता है, इसलिए वो Sanem को फ़ोन लगाती है, पर Sanem फ़ोन नहीं उठा पाती है। फिर सीन ओस्मान के शॉप पर शिफ्ट होता है, जहां लायला लैम्ब चॉप्स लेने आती है, पर लायला की हालत ठीक नहीं होती है। तो ओस्मान कहता है, क्या हुआ लायला, तुम ठीक हो ना? तो लायला कहती है, हाँ बस वो मैं Sanem के साथ मेरा छोटा सा झगड़ा हुआ है। तो उस्मान कहता है, उन डॉक्यूमेंट्स को लेकर? तो लायला कहती है, हाँ पर तुम्हें कैसे पता चला, क्या Sanem ने तुमको बताया? तो उस्मान कहता है, नहीं मैंने अंदाज़ा लगा लिया, मैंने तुम्हें उस दिन एमरी के साथ देखा था। देखो लायला, मुझे बस इतना ही कहना है कि तुम वैसी लड़की नहीं हो। लायला, किसी से प्यार करना गलत नहीं है, पर प्यार में अंधी मत बनो। फिर वो लायला को चॉप्स दे देता है, फिर वो वहाँ से चली जाती है। फिर सीन ओस्मान और मुजू पर शिफ्ट होता है, जहाँ ओस्मान मोजो से कहता है, भाई अब तुम मेरे घर पर नहीं रह सकते, तुम्हें जाना होगा, जाओ और जाकर अपनी माँ से सुलह करो। फिर ये सब सुनकर मोजो नाराज़ होकर वहाँ से चला जाता है। फिर सीन Sanem और जान पर शिफ्ट होता है, जहाँ जान का फ़ोन डेड हो जाता है और Sanem का भी। तो Sanem कहती है, अरे मिस्टर जान देखिए, इस लिफ्ट को तो एक लीड भी है, हम उससे बाहर जा सकते हैं, मैंने ऐसा हॉलीवुड मूवीज़ में देखा था। तो जान कहता है, अरे नहीं, मैं तो इस लीड को नहीं खोल सकता, तुम ही खोलो इसे, वैसे भी तुम एक लंगूर हो, ये ऊपर चढ़ना नीचे उतरना तो तुम्हारे बाएं हाथ का खेल है। तो Sanem कहती है, हाँ अच्छा मजाक था। फिर Sanem कहती है, मिस्टर जान आप मुझे अपने गोद में उठा लीजिए ना, फिर ये लीड मैं खोल लूँगी। तो जान कहता है, तो तैयार हो जाओ। तो Sanem कहती है, अरे नहीं नहीं, मुझे डर लग रहा है, मैं ये नहीं कर सकती। Sanem एक बार बोलने के पहले सोच तो लिया करो। तो जान कहता है, अरे डरो मत, ठीक है, तुम मेरे कंधे पर बैठ जाओ, फिर तुम्हें डर नहीं लगेगा। तो Sanem कहती है, ठीक है। फिर वो कंधे पर बैठ जाती है और लीड निकाल लेती है, पर Sanem को वहाँ कोई एग्जिट नहीं मिलता है। वहीं दूसरी ओर डेरेन जान का वेट करती है और उसे फ़ोन लगाती है, पर जान का फ़ोन नहीं लगता है, इसलिए वो नाराज़ हो जाती है। फिर सीन जेजे पर शिफ्ट होता है। वो अपने घर में जा ही रहा होता है कि अयान ज़ोर से सरप्राइज चिल्लाती है तो जेजे बेहोश हो जाता है। फिर सीन एमरे पर शिफ्ट होता है। वो लायला का वेट कर रहा होता है। फिर लायला उससे मिलती है तो वो उससे पूछता है, लायला आखिर क्यों क्यों तुमने मेरे साथ ऐसा किया, मैं तुम पर भरोसा करता था लायला। तो लायला कहती है, मिस्टर एमरे प्लीज़ कहीं और चलकर बात करते हैं, चलिए। फिर सीन अयान और जेजे पर शिफ्ट होता है, जहां अयान जेजे को होश में लाती है और होश में आते ही वो अयान की सारी तस्वीरें छिपाने लगता है। तो अयान कहती है, जेजे ये तो मैंने देख लिया है, तुम्हें शर्माने की ज़रूरत नहीं है। फिर सीन Sanem और जान पर शिफ्ट होता है, जहां जान Sanem से कहता है, Sanem तुम सुबह के पहले यहाँ से नहीं निकल सकती, इसलिए हमें सो जाना चाहिए। ऐसा कहकर जान सो जाता है। तो Sanem कहती है, अरे सो गए क्या, उठो ना, उठो ना, चलो हम कुछ बातें करते हैं, बचपन की बातें करते हैं। मुझे बचपन में ऐसा लगता था कि मेरे बेड के नीचे टाइगर छिपा है, इसलिए मैं हमेशा डर जाया करती थी। तो जान भी उसे अपने बचपन का एक किस्सा सुनाता है। जान कहता है, हाँ मैं भी एक बार टाइगर से लड़ा था मेरे सपने में। फिर सीन जेजे और अयान पर शिफ्ट होता है, जहां वो कैंडल लाइट डिनर करते हैं। फिर जेजे और अयान दोनों के मुंह पर केक लग जाता है, तो वो दोनों एक दूसरे का मुंह पूछते हैं। फिर अयान कहती है, अरे जेजे तुम्हें पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, आज से हम दोस्त हैं। ऐसा कहकर अयान घर चली जाती है। फिर सीन लायला और एमरे पर शिफ्ट होता है, जहां लायला एमरे से कहती है, मिस्टर एमरे प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए, Sanem को डॉक्यूमेंट्स के बारे में पता चल गया था, वो नाराज़ हो गई थी, इसलिए मुझे मिस्टर जान को सब बताना पड़ा, आपको हर्ट करने का मेरा कोई इरादा नहीं था, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए। ऐसा कहकर लायला रोने लगती है तो एमरे उसे माफ़ कर देता है। फिर लायला कहती है, प्लीज़ आप मिस्टर जान को सब बता दीजिए, वो एक अच्छे इंसान हैं, वो आपको माफ़ कर देंगे। फिर सीन जान और Sanem पर शिफ्ट होता है, जहां वो दोनों भी म्यूज़िक की बातें करते हैं। फिर Sanem के पैर दर्द करने लगते हैं तो वो खड़ी हो जाती है। फिर जान भी खड़ा होकर उससे माफ़ी मांगता है उसकी बात ना सुनने के लिए। तो Sanem कहती है, जान मुझे लगा था कि वो बर्थडे पार्टी आपने अरेंज की है और वो ड्रेस भी आपने ही भेजी है, मुझे लगा कि आपने मुझे माफ़ कर दिया, मेरा दिमाग तो मना कर रहा था पर मेरा दिल नहीं मान रहा था। तो जान कहता है, मैं जानता हूँ Sanem, I am sorry, मुझे तुम्हारी बात माननी चाहिए थी। तो ये सब सुनकर Sanem रोने लगती है और बोलती है, जानते हैं आप जान, मैं हमेशा भगवान से यही मांगती हूँ कि हम एक नए सिरे से हमारी ज़िंदगी शुरू करें, पर ऐसा हो सकता है क्या जान? आप मेरे लिए बहुत वैल्यूएबल है। तो वो दोनों भी किस ही करने वाले होते हैं कि जान रुक जाता है। वो Sanem से कहता है, Sanem मुझे माफ़ कर दो, पर मैं तुम पर दोबारा भरोसा नहीं कर सकता। Sanem हम नए सिरे से इस रिश्ते को ज़रूर आगे बढ़ाएंगे, पर as a friend, as lovers मैं वो ट्रस्ट खो चुका हूँ। तो Sanem कहती है, it's okay जान, आपके बिना मैंने दिन कैसे गुजारे हैं मैं ही जानती हूँ। अगर आपको दोस्त बनकर रहना है तो मुझे कोई एतराज़ नहीं है। अगर हमारे किस्मत में फिर से मिलना लिखा होगा तो हम ज़रूर मिल जाएंगे। फिर इतने में ही लिफ्ट स्टार्ट हो जाती है तो जान और Sanem ग्राउंड फ्लोर पर पहुंच जाते हैं। फिर गार्ड कहता है, अरे मिस्टर जान आप लिफ्ट में थे क्या? तो जान कहता है, अरे हाँ, मैं और Sanem एक्चुअली लिफ्ट में अटक गए थे, चलो Sanem चलते हैं। फिर वो चले जाते हैं। फिर Sanem अयान को फ़ोन लगाती है तो अयान फ़ोन नहीं उठाती है। तो Sanem कहती है, अरे मिस्टर जान मैं घर नहीं जा सकती, अयान फ़ोन नहीं उठा रही है, आप एक काम करिए, आप मुझे होटल में छोड़ दीजिए। तो जान कहता है, अरे होटल क्यों Sanem, तुम मेरे घर पर चलो। तो Sanem कहती है, अरे नहीं नहीं, मैं नहीं चल सकती, हम तो दोस्त हैं ना। तो जान कहता है, Sanem तुम चल रही हो या नहीं, बहुत रात हो चुकी है। तो Sanem कार में बैठ जाती है। फिर वो दोनों भी घर चले जाते हैं। तो जान कहता है, अरे भूख लग रही है, मैं खाना बना लेता हूँ। तो Sanem कहती है, अरे नहीं, हम होटल से पिज़्ज़ा या पास्ता मंगवा लेते हैं। तो जान कहता है, अरे ये तो बहुत हैवी हो जाएगा रात के समय, क्यों ना हम सूप पी ले।
तो Sanem कहती है, अरे नहीं मिस्टर जान, सूप थोड़ी ना भाता है। तो वो फिर सैंडविच मंगवा लेते हैं। फिर खाना हो जाने के बाद Sanem काउच पर सो जाती है। तो जान उससे कहता है, अरे नहीं, मेरे घर में गेस्ट रूम है, मैं बेडशीट बिछा देता हूँ, तुम वहीं पर सो जाओ, चलो। फिर रूम में जाकर Sanem बड़बड़ करने लगती है, अरे यहाँ तो एक ही टी शर्ट है, यहाँ आने वाली हर लड़की वो ही टी शर्ट पहन लेती है, वैसे सबसे अच्छा वो टी शर्ट मुझ पर ही दिखता है। तो जान कहता है, और बोलो, निकाल लो अपनी पूरी भड़ास, वैसे मैं ये कपड़े तुम्हारे लिए लाया हूँ, ये है फ्रेश टूथब्रश, जाओ जाके नहा लो। फिर Sanem नहा धोकर सोने चली जाती है, पर उसे बार बार जान की याद आती है, इसलिए वो चार्जर लेने के बहाने से जान के रूम में चली जाती है। वहाँ जान अचानक से Sanem के सामने आ जाता है, वो भी सीधा शॉवर लेके। तो Sanem डर जाती है। फिर वो चार्जर लेकर वहाँ से चली जाती है। फिर Sanem अपने रूम में आकर बहुत खुश हो जाती है। उसकी अंतरात्मा उसे कहती है, अरे Sanem, तुम ये कैसे देख रही थी उस लड़के को, आंखें फाड़ फाड़ कर? तो Sanem कहती है, अरे नहीं, मैंने कुछ नहीं देखा। पर Sanem को बहुत ही खुशी होती है, वो तो खुशी के मारे पागल हो जाती है। तो अब आगे क्या होगा? क्या Sanem की खुशी इसी तरह बरकरार रहेगी या फिर Sanem की खुशी को जल्द ही ग्रहण लगने वाला है? आगे क्या होगा जानने के लिए बने रहिए मेरे चैनल deewane hai hum पर। जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।
लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो, मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो, मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। अलविदा दीवानों, जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।